तो परिक्षा आपने 50% discount के साथ Air Force का test series को launch किया है तो अभी तक जो candidate परिक्षा आपका test series नहीं खरीद पाए हैं तो अभी भी उनके पास मौका है link description box में डाल दिये हैं 50% का discount अभी भी चल रहा है तो जल्दी से जाकर आप लोग इस महीने के अंत तक जल्दी से जल्दी खरी लिजेगा क्योंकि एक महीना और आपका 50% का discount चलेगा तो Air Force के जितने भी candidate ग्रूप X&Y के यहां पर दोनु लैंग्वेज में आपको test series उपलब्द हो जाते हैं तो जाकर आप देख लिजेगा और आरा वाला 50 अब आपको coupon code का यूज करना है निकि आरा वाला 50 capital letter में डाल दीजेगा वहाँ पर coupon code में और आपका 50% discount मिल जाएगा तो काफी अभी आपका easy method है जाकर देखिए link description में डाल दियें काफी सस्ता पड़ तो एक बर फिर से Indian Air Force ने exam को postpone कर दिया अब आपका exam होने वाले first week of November में यानि कि November का पहला सब्ता में Air Force Group X&Y का exam कराएगा अब यह महां पर देखिए एक चीज आपको बता दे कि अभी तक मतलब की किस कारण से वीडियो नहीं आ रहा थे इसके पीछे बहुत सारा रीजन है DFT, SRT और आपका group discussion जो भी आपका है सारा मतलब की अभी आपका बस SRT रह गया है दो चीज complete कर चूँगे आपका DFT और JD क्या JD का topic रहेगा कैसे आपको मतलब की वहाँ face करना है सारा PDF तियार कर रहे थे जो complete कर लिए और physics का 300 plus question जो important है उसको उसको भी PDF के रूप में आपको 25-25 करके provide करेंगे और अगला जो मेरा target है क्योंकि देखे हम पहले ही बोल चुके थे कि इस बार target लिए कि जो भी candidate इस चैनल से जाए वो exam को 4 दे अब यहाँ पर देखिए क्या है कि आपका maths का syllabus हम अभी आपको provide करेंगे लिंक नीचे देदी हैं description box में जाकर इस image को आप लोग download कर लिजेगा और अपने copy में इसको note कर लिजेगा और किस topic से math का कितना question आपको पढ़ना है बस इतना कर लिजेगा हम आपका 40 plus का target लेकर चले हम नहीं चाहते ही कोई भी candidate stand by में जाए तो 40 plus का target group X को लेकर चलना है याप पर अब यहाँ पर math का यह syllabus होगा कल आपका English हो जाएगा और एक दिन आपका physics हो जाएगा यानि कि दुनों complete और दुनों में कितना marks लाना है और किस basis पर 40 plus आपको cross करना है देखे क्या है कि hard work से कुछ नहीं होता है आपको smart work भी करना अब कोई candidate नया है उसको पालूम नहीं है कि कहां से कितना पढ़ना है पूरा book को पढ़ जाएगा तो यहाँ पर देखे कौन सा आपका topic कितना important पढ़ेगा और देखे यहाँ पर क्या है कि अभी भी आपके पास पूरा October बचा हुआ है और इधर का आपका 20 मतलब की आज 10 त सामने है तो अभी भी आप यहाँ पर तेयारी जबर्जस तरीके से करेंगे और इतना पढ़ लेते हैं तो आपका 40 प्लस कहीं नहीं गया है पक्का 40 के आसपास जाकर गिर जाएगा आपका माक्स अब यहाँ पर ट्रीगों से देखे तीन कोश्चन गरांटी के साथ आपका पूछा जाएगा इतना सारा हम लिखें नीचे यह सेक्षन वन है उपर जीतना देख रहें आपका ट्रीगों कॉंपलेक्स नंबर डिफ्रेंसियेशन बाइनोमियल एपज़ेपी एचपी जीतना आप देख रहें पाई घीचे देखें नीचे बीच में से पाई घीचते है उपर आपका पार्ट वन है और नीचे यह पर पार्ट टू जहां से आपका इंटिग्रेशन प्रोबैबिलीटी आपका सर्कल कोनिक सेक्षन आपका सारा कुछ यहां पर भैक्टर वगरा वगरा देखें यहां पर देखें कहां से कितना कोश्चन आपका पूछा जाएगा यह पक्का यहां से इतना question आपका आता है और इसको आप लोग download करके का करेगा कि लिख लेजएगा copy वेगरा पर और यहां से इसी के अनुसार आप लोग preparation करेए हम आपको बोल रहे हैं आप इसी के अनुसार preparation करें पार्ट वन में जो topic है उसको serial wise उसी के यानि कि उसी sequence में आपको 11 marks मिल जाता है तो आपका जो part 2 है जहां से integration से part 2 आपका शुरू हो रहा है अगर यहां से 2 या 3 marks भी लाते हैं तो आपका कम से कम 14 marks तो maths में कहीं नहीं गया है ठीक 14 number आपका maths में आ जाएगा अगर आप part 2 से मात्र 2 से 3 number भी अगर लाते हैं तो ज्यादा लाएंगे तो और अच्छा बात है हम ऐसे आपको बताएं कि अगर part 2 से अगर लग रहा है कि आपका hard है part 2 तो देखे क्या है कि 2 से 3 marks भी अगर यहां से part 2 से अगर आप उठा लेते हैं तो 14 marks और part 1 से अगर आप 11 number लाते हैं तो आपका इतना हो जाएगा अगर आप अभी से पढ़े त अगर आप कुछ भी मैस में नहीं जानते हैं इतना अगर पढ़ लेते तो आपका काम हो जाएगा जहां से ज्यादा question आ रहे सबसे पहले उस topic को आप complete करिए ठेक और एक चीज़ बता देखिए जो candidate differentiation यानि कि अच्छे से तियारी नहीं किये हैं तो भाई उनसे बोलेंगे क कि आप differentiation को अच्छे से तियारी कर लिजेगा और एक चीज जिसमें अगर आप integration पढ़े हुए हैं अगर आप integration पढ़े हुए हैं तब ही आपको छूना है integration को नहीं तो यह बहुत लंबा chapter जाएगा आपका ओके अब यहाँ पर देखिए इतना आपका चीज है समझ गए आप इंग्ली से आपको 14 लाना है अपकी आप कैसे लाना है 14 marks इसका भी हम आपको रूल बताएंगे मैफ में आपको बता दी कि कि 14 marks कैसे आएगा आपका तो मेफ w अर इंग्लिस में आपका 1413 जोड़ लेज इतना और आप फिजिक्स में 12.75 marks भी अगर आप लाते हैं तो टूटल आपका 41 points something यहीं कि 25 marks आपका कहीं नहीं गया है तो अगर आप देखे mind के साथ यह यहीं कि smart work hard work करने के साथ आप ले कर से लेंगे कि इतना math mom को इतना लाना है physics में इतना लाना है और आपको English में इतना marks लाना है दैन आपका clear हो जाएगा group X first time में clear कर लेंगे तो I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो like comment और share जरूर करिएगा ए मुध ऑड्या होगा जापया लाना है inquiry से लिधो huh